Hello students, welcome to ASPIRE ACADEMY. मैं हूं तारिक अनवर और बच्चों आज के इस लेक्चर में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है आपका Cube Roots of Unity. ये कॉम्प्लेक्स नंबर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और प्यारा सा टॉपिक है। तो आज के इस लेक्चर में आप लोग ये समझेंगे कि ये Cube Roots of Unity होता क्या है, उसका हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे और साथ-साथ उस पर बेस्ट कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आज के इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर का लेक्चर नंबर 4 है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि आपका Cube Roots of Unity होता क्या है। ठीक है, तो आइए देखते हैं आपका Cube Roots of Unity. ठीक है, यानी 1 का क्यूब रूट्स हम लोग करने वाले हैं। तो मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि let x is equal to 1 का क्यूब रूट, क्यूब रूट को क्या लिख सकते हैं, पावर 1/3। ठीक है, अब आ जाइए यहां से इस पावर को इधर लेके आ जाइए या दोनों साइड क्यूब कर लीजिए, तो क्या हो जाएगा आपका यहां से x cube is equal to 1। ठीक है, फिर यहां से क्या हो जाएगा आपका, देखिए ये आपका एक्स क्यूब, इसको इधर कर लीजिए, ये माइनस वन। ठीक है, अब यहां से इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए किस पे आ गया ये, कुछ इस तरह से a cube minus b cube. 1 को क्या लिख सकते हैं आप, 1 का क्यूब लिख सकते हैं ना, है ना। तो आ जाइए a cube minus b cube क्या होता है आपका, a minus b a square, उसके बाद प्लस ए बी और प्लस बी स्क्वायर। तो पहले इस, इस पे हम इस चीज को ओपन करते हैं तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा, ये आपका x माइनस वन और ये आपका एक्स स्क्वायर है ना, plus a b, a into b यानी x इंटू वन यानी कितना हो जाएगा x, और प्लस बी स्क्वायर यानी 1 इज इक्वल टू 0। ठीक है, फिर यहां से क्या हो जाएगा, देखिए ये आपका x minus one is equal to zero हो जाएगा और फिर यहां से x square plus x plus one is equal to zero. ठीक है, तो यहां से x का वैल्यू एक आपका क्या मिल गया, 1 मिल गया है। ठीक है, यहां पे आते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो फॉर्मूला होता है x is equal to minus b, तो b यहाँ पे कितना है 1 है, plus minus under root b square यानी 1 का square 1 minus four a c, minus four a, a one है और सी भी कितना है आपका 1 है, बाई टू ए। ठीक है, क्या हो जाएगा फिर देखिए यहां से, यहां से ये आपका माइनस वन और ये प्लस माइनस वन और माइनस फोर बचा, यानी रूट में आपका क्या बच रहा है, सिर्फ माइनस थ्री और बाई टू, ठीक है। इसको फिर अब वा-, वापस से आप क्या लिख सकते हैं, देखिए यहाँ से माइनस वन और प्लस माइनस आपको रूट में कितना दिख रहा है, माइनस थ्री, इसको आप क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री और फिर रूट अंडर माइनस वन, तो ये रूट थ्री और इसको तो स्टार्टिंग में ये चीज़ देख चुके हैं, इसको क्या बोलते हैं, आई, आयोटा, ठीक है। तो यहाँ से जो ये हो जाएगा आपका ये root three i by two, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कि यहाँ से आपके पास x का दो वैल्यू आया, ठीक है, क्या क्या, एक हो गया आपका x is equal to minus one plus root three i by two और दूसरा जो हो गया आपका एक माइनस वन और minus root three i by two, ठीक है। चलिए अब, अब हर जगह इतना लिखना से अच्छा है कि उसको एक कोई नाम दे देते हैं, ठीक है, क्या, ओमेगा, ठीक है। तो ये minus one plus root three i by two को हम लोग ओमेगा बोल लेते हैं, ठीक है, और ये माइनस वन और माइनस रूट थ्री आई इसको हम लोग क्या बोल लेते हैं, ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए यहां से आपके पास x का कितना वैल्यू आया, x का एक तो वन आया, एक वन आया, उसके बाद फिर दूसरा ओमेगा और तीसरा ओमेगा स्क्वायर आया, है ना। तो यही जो आपका वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Cube Roots OfUnity. क्या बोलते हैं इसी को, Cube Roots OfUnity, ठीक है। तो याद रखिएगा क्या क्या, वन, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। तो यही रहा आपका Cube Roots OfUnity, ठीक है। अब चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। क्या क्या आया अभी आप यहां से x का आपको तीन वैल्यू मिला, क्या, वन, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, है ना। अब आ जाइए तो यहां पर आप ओमेगा आपका कितना है, माइनस वन और plus root three i by two, और जो ओमेगा स्क्वायर है आपका ये माइनस वन और minus root three i by two, ठीक है। तो अभी आपके मन में एक सवाल होगा कि चलिए इसको ओमेगा बोल दिए तो इसको ओमेगा स्क्वायर ही क्यों बोले आप, है ना। ओमेगा इस कुछ और भी लिख सकते थे, है ना, ओमेगा स्क्वायर ही क्यों, ठीक है। तो अब आ जाइए एक चीज यहां पर देखते हैं क्या कि आपके पास माइनस वन और plus root three i by two है, अगर हम इसका स्क्वायर करते हैं तो देखिए क्या होता है, ठीक है।
तो चलिए नीचे इधर तो आपका वन बाई फोर हो जाएगा नीचे में, यहाँ स्क्वायरिंग कीजिए तो ए स्क्वायर यानी माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, प्लस बी स्क्वायर यानी यहाँ से आपका रूट हटेगा और आई स्क्वायर, आई स्क्वायर कितना होता है माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका हो जाएगा माइनस थ्री और प्लस टू ए बी, ठीक है। तो टू ए बी जब आप कीजिएगा तो यहाँ पर फिर आपका माइनस वन है, इसलिए ये आपका माइनस टू रूट थ्री और आई हो जाएगा, ठीक है। तो ये वन बाई फोर और यहाँ से आपके पास बच जाएगा माइनस टू और minus two root three I. Two यहाँ से आप कॉमन कर लीजिए, टू जब कॉमन कर लीजिएगा तो यहाँ पर बचेगा आपके आपके पास माइनस वन और minus root three I by two, ठीक है। तो देख पा रहे हैं ये दो, इसका स्क्वायर ये है, है ना, तो इसका भी स्क्वायरिंग कीजिएगा तो ये मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसीलिए एक को अगर हम ओमेगा बोल रहे हैं तो दूसरे को ओमेगा स्क्वायर बोल सकते हैं, ठीक है। देख रहे हैं ना, इसका स्क्वायरिंग किए तो ये मिल गया, ठीक है। इसका भी स्क्वायरिंग कीजिएगा तो आपको ये मिल जाएगा। क्लियर है? यानी अगर इसको आप ओमेगा बोल रहे हैं तो इस माइनस वाले को आप ओमेगा स्क्वायर बोल सकते हैं, या फिर अगर इसको ओमेगा बोल रहे हैं तो इसको आप ओमेगा स्क्वायर बोल सकते हैं। क्लियर है? तो इस तरह से ये आपका क्यूब रूट हुआ। क्या क्या? वन ओमेगा, ठीक है, और दूसरा ओमेगा स्क्वायर। स्क्वायर ही क्यों बोले, रीजन पता चला आपको यहाँ पे, ठीक है। अब आ जाइए, अब यहाँ पे हम जरा इसका कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं कि ये जो आपका CubeRootsOfUnity जो है इसका क्या क्या प्रॉपर्टीज है, ठीक है। ये भी प्रॉपर्टीज में ही आता है, है ना। जनरली हम लोग क्या करते हैं, माइनस वन और plus root three I by two को हम लोग क्या ले लेते हैं, ओमेगा ले लेते हैं, ठीक है, और माइनस वाले को ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। एक चीज और यहां से कि अगर सिर्फ इतना ही हो, ये इतना ही आप अगर लिखना चाहें कि माइनस वन और प्लस रूट थ्री आई, तो ये आपका टू ओमेगा के बराबर हो जाएगा यहाँ से, और ये माइनस वन और माइनस रूट थ्री आई, ये टू ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ से, इसका कुछ हम लोग प्रॉपर्टीज डिस्कस कर लेते हैं। Properties of cube roots of unit, ठीक है। पहला जो प्रॉपर्टी है कि इस तीनों का जो सम होता है, ठीक है, वो जीरो के बराबर होता है, यानी वन प्लस ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर ये कितना के बराबर होगा, जीरो के, ठीक है।
है ना, वन प्लस ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर जो होगा वो जीरो के बराबर होगा। कैसे, देख लीजिए, ये आपके पास वन है, ठीक है, ओमेगा माइनस वन और plus root three i by two है, और ओमेगा स्क्वायर माइनस वन और minus root three i by two है, ठीक है। एलसीएम ले लीजिए यहाँ से, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये आपका टू और ये माइनस वन और प्लस रूट थ्री आई, फिर यहाँ से ये माइनस वन और माइनस रूट थ्री आई ये हो जाएगा, ठीक है। अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ पर क्या ये और ये टू माइनस वन और माइनस वन ये भी आपका कैंसिल हो जाएगा, ऊपर में क्या बच जाएगा, जीरो। तो याद रखिएगा कि one plus omega plus omega square कितना के बराबर होगा, जीरो के, यानी जो भी आपका क्यूब रूट्स आया है उसका अगर हम सम करते हैं तो वो जीरो के बराबर हो जाता है, ठीक है। अब जब जीरो के बराबर हो जाता है तो यहाँ से कुछ और इंफॉर्मेशन हम निकाल लेते हैं, क्या कि देखिए यहाँ से अगर आपको कभी जरूरत पड़ गया कि सिर्फ वन प्लस ओमेगा का ओमेगा कितना के बराबर होगा, ठीक है, तो ये कितना के बराबर हो जाएगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर के, देखिए प्लस इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। फिर इसी तरीके से आपका वन प्लस अगर ओमेगा स्क्वायर को रिप्लेस करना है तो इसकी जगह पर हम लोग माइनस ओमेगा यूज कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसी तरीके से ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर है तो इसकी जगह पर हम लोग माइनस वन यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका पहला प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टी, ठीक है। दूसरा, दूसरा देखते हैं कि ये जो आपका क्यूब रूट्स है इसका प्रोडक्ट जो है वन के बराबर होगा, ठीक है। इसका जब प्रोडक्ट लीजिएगा तो ये आपका वन के बराबर होगा। कैसे, हाँ प्रोडक्ट लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, omega into omega square into one, यानी ओमेगा क्यूब हो जाएगा। तो ओमेगा क्यूब का जो वैल्यू होगा वो कितना के बराबर होगा, वन के बराबर होगा, ठीक है। यानी प्रोडक्ट ऑफ क्यूब रूट्स जो होता है वो कितना के बराबर होता है, वन के बराबर होता है। देख लीजिए यहां से कर लीजिए प्रोडक्ट, एक वन है, वन को तो छोड़िए, अब आ जाइए ओमेगा क्यूब, इसको क्या लिख सकते हैं, omega into omega square. Omega का value minus one plus root three i by two और ओमेगा स्क्वायर माइनस वन और minus root three i by two, product कर लीजिए इसका, ठीक है। तो ये नीचे में आपका टू इंटू टू फोर हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी है ना, क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर यानी माइनस वन का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यानी रूट थ्री आई बाई का रूट थ्री आई का स्क्वायर, ठीक है। क्या हो जाएगा यहां से देखिए, ये हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, रूट रूट थ्री स्क्वायर हट, स्क्वायर से रूट हटेगा और आई स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन होता है, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका प्लस थ्री हो जाएगा और बाई में फोर, जो कि फोर बाई फोर कितना के बराबर हो गया, वन के बराबर हो गया। तो याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रॉपर्टी है आपके CubeRootsOfUnity का, ठीक है ना, कि सम जो होगा वो जीरो के बराबर होगा और प्रोडक्ट जो होगा वो वन के बराबर होगा, ठीक है। अब आ जाइए फिर यहाँ से कुछ और हम निकालते हैं। देखिए क्या है आपके पास कि ओमेगा क्यूब वन के बराबर होता है, तो यहाँ से आप ओमेगा क्यूब को ऐसा लिख सकते हैं जो कि यहाँ लिखे भी हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अगर सिर्फ ओमेगा निकालना हो तो यहाँ से, यानी कहने का मतलब कि वन बाई ओमेगा स्क्वायर की जगह पर हम ओमेगा यूज कर सकते हैं, ठीक है। फिर अगर ओमेगा स्क्वायर को यहाँ रखते हैं तो ये वन बाई ओमेगा हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है, है ना। तो ऐसा हम लोग लिख सकते हैं, है ना। जब क्वेश्चन, क्वेश्चन के साथ हम लोग जब डील करेंगे तो इसके जगह पर हम लोग ओमेगा और वन बाई ओमेगा के जगह पर ओमेगा स्क्वायर हम लोग यूज कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, तो ये दोनों याद रखिएगा, सम जो होता है जीरो का और प्रोडक्ट जो होता है वो वन के बराबर होता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं तीसरा प्रॉपर्टी। तीसरा क्या है कि ये जो आपका क्यूब रूट्स है ऑफ यूनिटी आर यूनिमॉडुलर, यूनिमॉडुलर क्या मतलब हुआ इसका, यानी इसका मॉडुलस जो होता है वन के बराबर होता है, ठीक है। अभी हम लोग मॉडुलस के बारे में नहीं पढ़े हैं कि किसी भी complex नंबर का हम लोग मॉडुलस कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। वो जस्ट इसके बाद वाले लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे, वहाँ कंजुगेट के बारे में और मॉडुलस के बारे में, तो वहाँ पे डिटेल में समझेंगे। फिर भी एक चीज़ जान लीजिए क्या होता है आपका कि अगर आपके पास एक complex नंबर है जो कि x प्लस आई वाई है, ठीक है, तो इसका जो मोड हम लोग लेंगे वो कितना के बराबर होगा, रूट में आप ये जो रियल है और इमेजिनरी पार्ट का इसको स्क्वायर करके ऐड कर दीजिए, यही क्या कहलाता है मॉडुलस, ठीक है। आपको मालूम है कि किसी भी complex नंबर को हम लोग एक पॉइंट के फॉर्म में इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, है ना। तो ये क्या हो जाएगा आपका y और ये x, ये जो डिस्टेंस होगा, ठीक है ना, ओरिजिन से, ये कितना के बराबर होगा, ये x square plus y square के, इसी को हम लोग मॉड z से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यही कहलाता है मॉडुलस, ठीक है ना। यानी किसी भी complex नंबर का जो मॉडुलस होता है, ठीक है ना, तो वो क्या होता है, ओरिजिन से उस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस होता है, ठीक है। तो यही रहा, तो ये माइंड में रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है, कि किसी भी complex नंबर का हम लोग मॉडुलस कैसे फाइंड आउट करते हैं। जैसे सपोज कि आपके पास एक complex नंबर है माइनस वन और प्लस रूट थ्री आई, इसका मोड आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है ना। मॉडुलस क्या हो जाएगा, रियल पार्ट देखिए यहाँ कितना है, माइनस वन का स्क्वायर कर लीजिए और जो इमेजिनरी पार्ट है रूट थ्री इसका स्क्वायर कर लीजिए, बहुत सिंपल सा है, ठीक है। ये वन और प्लस थ्री जो कि कितना के बराबर हो जाएगा आपका फोर, यानी टू, मॉडुलस टू हुआ, ठीक है ना। यानी ये जो complex नंबर है इसका ओरिजिन से जो डिस्टेंस है वो कितना है, टू यूनिट, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, cube roots of unity are unimodular. इसका ये मतलब हुआ कि अगर जो भी आपके पास क्यूब रूट्स है, है ना, देख रहे हैं ना क्या क्या है, एक तो वन है, वन को छोड़िए, ठीक है। दूसरा क्या है आपके पास ओमेगा, ये क्या है माइनस वन और plus root three i by two. तो ये देख पा रहे हैं ये भी क्या है, एक complex नंबर ही है आपका, क्या है, complex नंबर ही है, ठीक है। तो इसका अगर आप मॉड लेते हैं, ठीक है, तो देखिए नीचे तो टू है, इसको छोड़िए, यही चीज है ना, देखिए minus one plus root three i, ठीक है, इसका मॉड आपका कितना के बराबर आया है, टू के बराबर आया है, तो कितना हो जाएगा ये वन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आ जाइए दूसरा आपका क्या है, ओमेगा स्क्वायर है, क्या है, ओमेगा स्क्वायर, ये कितना के बराबर है, माइनस वन और minus root three i by two के बराबर है। तो इसका भी अगर आप मॉड लेते हैं तो देखिए माइनस वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, वन और minus root three i, minus root three तो माइनस का प्लस हो जाएगा और फिर आपका रूट थ्री से थ्री हटेगा, यानी वापस से फिर आपका ये वन ही होने वाला है, ठीक है। तो ये जो CubeRootsOfUnity होता है यूनिमॉडुलर होता है, यानी उसका वैल्यू वन होता है, है ना, मॉड लेने पे। तो चलिए इस चीज से हम एक कंक्लूजन पे पहुंचते हैं, क्या, तो उसको हम लोग चौथे पॉइंट में लिख लेते हैं कि CubeRootsOfUnity को हम लोग एक सर्कल पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है ना, जिसका रेडियस जो होगा वो वन यूनिट होगा, ठीक है। यानी ये आपका ओरिजिन हुआ, ये आपका x is equal to one, ठीक है। नेक्स्ट ओमेगा, ओमेगा देखिए ये माइनस माइनस वन और रूट थ्री है ना, यानी x निगेटिव हुआ है ना, यही तो complex नंबर ऐसा है ना। ये क्या होगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में, अगर आपका माइनस एक्स और प्लस आई वाई है तो ये किस कहाँ का है, x निगेटिव और y पॉजिटिव। हम पॉइंट्स पॉइंट के फॉर्म में भी तो रिप्रेजेंट कर सकते हैं ना। तो ये सेकेंड क्वाड्रेंट में, यानी आप ओमेगा को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं और ओमेगा स्क्वायर उसमें क्या है, माइनस वन है और माइनस रूट थ्री है, यानी ये थर्ड क्वाड्रेंट की बात है, है ना। तो ये जो आपका Cube Roots of Unity है, हमको, हम इसको एक सर्कल पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, है ना। जो क्या हो रहा है, इस सर्कल के सरकमफ्रेंस को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा। क्या करेगा, थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा, और जिसका रेडियस जो होगा वन के बराबर होगा। ये तो x is equal to one है, रेडियस का क्या मतलब हुआ, है ना, ये जो है इसका मॉड है ना, ये कितना के बराबर है, वन। देखिए इसका भी मॉडुलस का क्या मतलब होता है, अब ये भी बताएँ, है ना, ओरिजिन से उस पॉइंट का डिस्टेंस, ठीक है, तो ये भी वन है, ये भी वन है, यानी cube roots of unity can be represented on a circle of radius one which divides the circumference in three equal parts, ठीक है। तो याद रखिएगा कि जो भी Cube Roots of Unity है उसको हम एक सर्कल पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है, जिसका रेडियस क्या होगा, वन होगा, और वो क्या करेगा, ये सर्कल का जो सरकमफ्रेंस है उसको तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो हम क्या क्या कर सकते हैं, ये जो आपका Cube Roots of Unity है उसको हम लोग एक सर्कल पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, है ना, रिप्रेजेंट ऑन अ सर्कल, ठीक है, जिसका रेडियस कितना होगा, रेडियस वन यूनिट होगा, और सरकमफ्रेंस को क्या करेगा, ये तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा, ठीक है। अब चलिए एक चीज और यहाँ पे आ रहा है, एक चीज और यहाँ से हम बता सकते हैं, ये जो Cube Roots of Unity है इसका ज्योमेट्रिकल मीनिंग एक और भी है, क्या कि अगर इसको आप यहाँ से यहाँ ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है, अगर ज्वाइन कर दे रहे हैं तो आप देख पा रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, एक, एक आपका ट्रायंगल बना रहा है। अब वो ट्रायंगल कैसा होगा, ठीक है, ट्रायंगल कैसा होगा, तो चलिए ट्रायंगल कैसा होगा उसके लिए हम लोग एक काम करते हैं, इसको थोड़ी देर के लिए ए मान लीजिए, बी मान लीजिए, ठीक है ना, ऐसा करते हैं, इसको अलग सेपरेट ही करते हैं, ठीक है, इसको आप सेपरेट ही कीजिए, ठीक है। चलिए यही तक रहने देते हैं, नेक्स्ट पेज पे आते हैं, इसको हम लोग सेपरेट से करते हैं, ठीक है। क्या है, इसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं ऑन ए सर्कल, जिसका रेडियस कितना होगा, वन होगा, यूनिट सर्कल भी बोल सकते हैं, ठीक है। और जो क्या कर रहा है, सरकमफ्रेंस को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। चलिए तो पॉइंट नंबर फोर हो गया है, फाइव पे आते हैं, ठीक है।
क्या कि ये जो CubRootsOfUnity को अभी अभी आप क्या किए कि इसको सर्कल पे आप रिप्रेजेंट किए, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। ये कितना, इसका अगर कोऑर्डिनेट लिखे तो कितना हो जाएगा, वन जीरो, ठीक है। यहाँ आपका ओमेगा था, ठीक है, ओमेगा क्या है, minus one plus root three i by two. तो अगर इसको पॉइंट में लिखना चाहें तो माइनस वन बाई टू और ये रूट थ्री बाई टू हो जाएगा, है ना। आपका ये जो ओमेगा है ये भी तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर ही है ना, तो इसको आप ऐसा लिख लीजिए रूट थ्री बाई टू ऐसा, ठीक है। और आपको मालूम है कि इसको हम एक पॉइंट के फॉर्म में कुछ इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये सब कैसे कर रहे हैं, इससे पीछे वाला लेक्चर है ना, ये सेकंड लेक्चर में, फर्स्ट, फर्स्ट लेक्चर में ही ये सब डिस्कस किया गया है, ठीक है ना। अभी तक आपका इससे पहले वाला जो लेक्चर था, ये लेक्चर नंबर फोर है ना, लेक्चर थ्री में आपको स्क्वायर रूट ऑफ यूनिटी के बारे में डिस्कस किया, किया गया, ठीक है। उससे पहले आपका कॉम्प्लेक्स नंबर का जो अलजेब्रा होता है जिसमें हम लोग एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन ये सब देखें। और जो सबसे पहला जो लेक्चर था लेक्चर वन, उसमें इंट्रोडक्शन था कि कॉम्प्लेक्स नंबर होता क्या है, है ना, कैसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं, क्या क्या था, वो सब लेक्चर वन में डिस्कस किया। तो वहीं पे ये लेक्चर वन में ये सब बात आपको बताया जा चुका है, ठीक है। अगर अभी तक लेक्चर वन नहीं देखे तो एक बार जाके देख लीजिए, ठीक है ना। सिस्टमेटिक वे में क्या है अगर देखते हैं तो ये सब चीज़ समझने में बहुत आसानी होगी आपको, ठीक है। तो चलिए, और तीसरा आपका क्या है, इसको बी बोल दीजिए। और तीसरा जो ओमेगा स्क्वायर था तो वो जो उसका अगर पॉइंट लेते हैं तो कुछ इस तरह से ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो अभी हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि इस पॉइंट को अगर हम ज्वाइन कर लें, ठीक है, तो ये एक ट्रायंगल बन रहा है, तो किस टाइप का ट्रायंगल बनेगा। तो एक काम करते हैं, डिस्टेंस निकालना शुरू करते हैं, ए बी निकालते हैं, ठीक है, ए बी, ठीक है। तो डिस्टेंस फार्मूला लगा लीजिए, है ना, डिस्टेंस फार्मूला मालूम है ना, क्लास टेंथ में पढ़े थे, है ना। दो पॉइंट है उसके बीच का अगर डिस्टेंस निकालना है, ये रहा, है ना। तो लगाइए one minus one by two, one minus और माइनस वन बाई टू इसका स्क्वायर और प्लस जीरो माइनस, यानी ये आपका रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर हो जाएगा रूट में, ठीक है। तो one plus one by two यानी थ्री बाई टू हो जाएगा आपका, और थ्री बाई टू का जो स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना, थ्री बाई टू का जो स्क्वायर हो जाएगा वो नाइन बाई फोर और यहाँ थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। इसका एलसीएम ले लीजिए, ये फोर और nine plus nine plus थ्री नाइन बाई फोर और ये थ्री बाई टू फोर, ये नाइन प्लस सिक्स, तो ये आपका पंद्रह बाई चार ना, one plus one by two, ठीक है, थ्री बाई टू का स्क्वायर, ठीक है, तो नाइन बाई फोर हो जाएगा। वहाँ री ओ sorry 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 sorry, यहाँ से रूट थ्री का स्क्वायर थ्री बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा थ्री बाई फोर, यानी ट्वेल्व बाई टू हो जाएगा, ठीक है। एक काम कीजिए, ट्वेल्व बाई फोर हो जाएगा थ्री, यानी कितना आया, रूट थ्री आया, ठीक है। तो ए बी जो है इसका जो ट्रायंगल है ये लेंथ आपका रूट थ्री आया। यहाँ भी कुछ देख लीजिए, है ना, वन माइनस करेंगे तो यही चीज़ आएगा, और फिर यहाँ जीरो माइनस सेम ही चीज़ है तो ये भी आपका रूट थ्री आएगा, और इसको भी कर लीजिएगा ये भी रूट थ्री आएगा। यानी कहने का मतलब, कहने का मतलब क्या हो गया कि ये जो आपका Cube Roots OfUnity जो है, ठीक है, इसको तो हम लोग एक सर्कल पे रिप्रेजेंट कर दिए, ठीक है, जिसका रेडियस वन था। अगर इसके ये जो Cube Roots OfUnity जहां जहां आप रिप्रेजेंट किए हैं, ठीक है, अगर उसको अगर आप ज्वाइंट करते हैं तो एक ट्रायंगल मिलेगा, और ये कैसा ट्रायंगल होगा, इक्विलेटरल होगा। क्या होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा, ठीक है ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा, जिसका साइड का लेंथ जो होगा वो कितना होगा, रूट थ्री यूनिट होगा, ठीक है। तो ये सब कुछ बातें हैं, याद रखिएगा, ठीक है। अब आ जाइए, ठीक है, तो ये रहा आपका Cube Roots OfUnity के बारे में, ठीक है। अब आते हैं जैसे आयोटा के साथ, आयोटा क्या होता है, आयोटा के हायर पावर से हम लोग कैसे डील किए थे, ठीक है ना, क्या था एक बार रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है, कि अगर आयोटा पे अगर कुछ हायर पावर इस तरह से दिख रहा हो, ठीक है, तो इसको डील करने के लिए हम क्या करते थे, इसको फोर से डिवाइड कर लेते थे। फोर से ही क्यों, उसके पावर को फोर से डिवाइड कर लेते थे, फोर से ही क्यों, ठीक है, क्योंकि आयोटा के बारे में आपको मालूम है कि आपको मालूम है कि आई जो होता है वो आयोटा रूट अंडर माइनस वन के, आई स्क्वायर क्या है माइनस वन के बराबर होता था, आई क्यूब जो है वो माइनस आई के, और आई का पावर फोर करने पर ये वन होता था। अब वन के साथ आपको डील करना आसान है, ठीक है, इसलिए जो पावर है उसको हम लोग फोर से डिवाइड कर लेते थे, ठीक है ना। और आई का पावर अगर फोर है तो वन, और वन का पावर ट्वेंटी फाइव, ये कितना हो जाता है, वन हो जाता है, ठीक है, समझ रहे हैं ना। अगर इसी तरह से अगर दे देते कि फिफ्टी वन है ना, तो क्या होता था, ट्वेल्व फोर्टी एट हो गया, ठीक है ना, आई इंटू तीन कर लेंगे तो फिफ्टी वन हो गया, तो ये तो वन हो गया, और आई क्यू कितना के बराबर होता है, माइनस आई क्यू, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग आयोटा के हायर पावर से डील करते थे और वहां क्या करते थे हम लोग पावर को फोर से डिवाइड कर लेते हैं। और यहां भी देखिए आपका क्या, ये जो ओमेगा क्यूब है वो कितना के बराबर है, वन के। तो यहां से आपको एक हिंट मिल रहा है कि अगर ओमेगा के हायर पावर से डील करना हो तो पावर को तीन से आप डिवाइड कर लीजिए, क्योंकि जब पावर तीन जैसे ही दिखेगा वो आपका रिजल्ट वन देके जाएगा, ठीक है। तो आ जाइए, तो पहला है कि to deal with, to deal with higher power, higher power, to deal with higher power of omega, ठीक है, डिवाइड इट बाय थ्री, ठीक है, to deal with higher power of omega, यानी ओमेगा के हायर पावर से आपको अगर डील करना हो तो उस पावर को आप क्या कीजिए, तीन से डिवाइड कर लीजिए। ऐसा क्यों करेंगे, क्यों? क्योंकि हमको मालूम है कि ओमेगा क्यूब का वैल्यू कितना होगा, वन होगा, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल लेते हैं कुछ, क्या कि जैसे हम ओमेगा का पावर आपको सिक्सटीन दे रहे हैं, ठीक है, क्या करें, तो यहां से ये तीन से डिवाइड कीजिए, कितना हो जाएगा, ये आपका फाइव, फिफ्टीन हो गया, है ना, कितना हो गया फिफ्टीन, और इंटू ओमेगा का पावर वन, सिक्सटीन हो गया आपका, ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा आपके पास, ओमेगा, ठीक है। अगर ओमेगा का पावर मान लेते हैं कुछ इस तरह से फिफ्टी थ्री, ठीक है, तो क्या कीजिएगा, इस पावर फिफ्टी थ्री को आप तीन से डिवाइड कीजिए, ठीक है, है ना, क्या बच रहा है आपके पास, रिमाइंडर टू बच रहा है। तो इस फिफ्टी थ्री को आप क्या कर सकते हैं, ओमेगा का पावर थ्री और इधर सत्रह, है ना, सत्रह इंटू तीन कितना हो जाएगा आपका, इक्यावन हो जाएगा, फिर तिरपन है यानी ओमेगा स्क्वायर। तो इस तरह से हम लोग हायर पावर के साथ डील कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा वन, और ये रहा आपका ओमेगा स्क्वायर, यानी कितना हो जाएगा ये ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। अब आ जाइए, अगर आपसे बोला जा रहा है कि ओमेगा का पावर टू थाउजेंड, ठीक है, तो क्या करेंगे, इस टू थाउजेंड को आप थ्री से डिवाइड करें, ठीक है, अट्ठारह, दो बचेगा, ये ट्वेंटी, अट्ठारह, दो बचेगा, फिर ट्वेंटी, है ना, ये रहा, है ना, कर लीजिएगा इसको, फिर दो बच जाएगा। यानी कहने का मतलब यहाँ से आप इसको तीन लिखिए और इधर सिक्स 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 और इंटू ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। तो चलिए ये फिर कितना हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा और इंटू ओमेगा स्क्वायर, तो ये रहा आपका ओमेगा स्क्वायर। तो इस तरह से हम लोग ओमेगा के हायर पावर से डील कर सकते हैं। अब रह गया, अब कुछ अननोन पावर की बात कर लेते हैं, है ना, आसान है, आगे क्वेश्चन करेंगे इस पर तो और देखेंगे इस पर, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि कुछ अननोन पावर के साथ हम लोग कैसे डील करते हैं। अच्छा, खाली स्पेस नहीं है तो, तो एक काम करते हैं कि इस पर एक अननोन पावर पे एक क्वेश्चन हम रखे हैं इसमें, ठीक है ना, वहीं पर हम देख लेंगे, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए, तो ये रहा आपका सारा कि CubeRootsOfUnity के बारे में, ठीक है। अब आते हैं इस पर हम लोग कुछ क्वेश्चंस लेते हैं, ठीक है। एक बार फिर से देख लीजिए क्या क्या था कि आपका ये वन प्लस ओमेगा यानी CubeRootsOfUnity का जो सम होता है वो कितना के बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। यहाँ से ये वन प्लस ओमेगा जो है वो माइनस ओमेगा स्क्वायर के बराबर होगा, ये माइनस ओमेगा के ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर जो है वो माइनस वन के बराबर होगा, ओमेगा क्यूब जो है वो वन के बराबर होगा, वन बाई ओमेगा जो है वो omega square and one by omega square जो है वो ओमेगा के बराबर होगा। तो यही इतना पॉइंट्स याद रखिए, इसी से आपका ये सब क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आ जाइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम लोग वन बाई वन, ठीक है। पहला क्या है, वन लाना है, बोला है कि if one omega omega square be the three cube roots of unity, one है ना, वही वन या यूनिटी बोलिए, ठीक है। देन सो दैट आपको शो करना है, तो चलिए इसका जो लेफ्ट हैंड साइड है वो लिख लेते हैं, one plus omega, one plus omega square, one plus omega का पावर फोर, वन प्लस ओमेगा का पावर एट, ठीक है। चलिए अभी अभी आपके सामने है, सारा रिजल्ट सामने में है, ठीक है। तो चलिए वन प्लस ओमेगा को क्या लिख सकते हैं आप, माइनस ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। वन प्लस ओमेगा स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, माइनस ओमेगा, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा अभी आपको पावर जो है वो तीन से ज्यादा दिख रहा है, तो पहले इसी को डील कर लेते हैं। ओमेगा का पावर फोर है तो क्यूब इंटू ओमेगा कर लीजिए, और ये ओमेगा का पावर एट है तो क्यूब और इधर दो डाल दीजिए, छः हो गया, और ये ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। यहाँ देखिए माइनस माइनस प्लस, ये आपका ओमेगा क्यूब हो जाएगा, है ना।
यहाँ क्या बचेगा आपके पास, one plus omega cube one हो जाएगा और ये बच जाएगा आपके पास ओमेगा, है ना। यहाँ भी देख लीजिए, ये आपका वन और ये आपका ओमेगा क्यूब जो है वो वन हो जाएगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, ओमेगा क्यूब वन हो जाएगा। नेक्स्ट वन प्लस ओमेगा, अभी अभी देखें माइनस ओमेगा स्क्वायर के, ठीक है, और ये आपका माइनस ओमेगा के, यानी यहाँ से ये आपका फिर से माइनस माइनस प्लस और ये ओमेगा क्यूब हो जाएगा जो कि वन के बराबर, वन के बराबर हुआ, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग प्रूव कर सकते हैं। दूसरा सेकंड पे आते हैं। सेकंड क्या बोल रहा है देखिए, चलिए डायरेक्ट हम उसका, चलिए पहले उसका लेफ्ट हैंड साइड लिख लेते हैं, ठीक है। क्या है, टू प्लस ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर और इसका क्यूब, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, वन प्लस ओमेगा और माइनस ओमेगा स्क्वायर, इसका पावर एट है और minus one minus three omega और प्लस ओमेगा स्क्वायर, इसका पावर फोर है, ठीक है। चलिए जो है सब आपका जो प्रॉपर्टी है उसी पे बेस्ड है, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे क्या करें, two omega plus omega square कितना के बराबर, माइनस वन के, ठीक है। यहां देखिए, अब यहां से क्या करें, आपको मालूम होना चाहिए कि या तो वन प्लस या वन प्लस ओमेगा या वन प्लस ओमेगा स्क्वायर, ये माइनस के साथ हम कुछ नहीं कर सकते हैं, है ना। तो चलिए इस दोनों को हम रिप्लेस कर सकते हैं कितना से, माइनस ओमेगा स्क्वायर से और माइनस ओमेगा स्क्वायर और इस पर पावर एट है, माइनस। अब आ जाइए यहां देखिए जरा, वन माइनस थ्री ओमेगा है और बगल में प्लस ओमेगा स्क्वायर है, तो आप क्या कर सकते हैं, वन प्लस ओमेगा स्क्वायर को यूज कर सकते हैं, उसके जगह पर कितना, माइनस ओमेगा, यानी इसको और इसको लेके आप माइनस ओमेगा लिख सकते हैं, ठीक है। और इसका पावर कितना है, इसका पावर आपका फोर है, ठीक है। चलिए तो यहां से ये कितना हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा, तो वन का क्यूब वन हो जाएगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर और माइनस क्या है आपका ओमेगा स्क्वायर, यानी माइनस टू ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। कितना हो जाएगा आपका यहां से minus two omega square, minus two omega square और इसका पावर कितना है, एट है, इसका पावर एट है। उसके बाद फिर यहां से देख लीजिए ये आपका कितना हो जाएगा, माइनस ये ओमेगा और ये फोर माइनस फोर ओमेगा और इसका पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अभी देखिए यहाँ से इस पर पावर जो है माइनस पे पावर इवन नंबर है, यहाँ भी माइनस का पावर इवन नंबर है, तो माइनस तो ऐसे ही खत्म हो जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ से ये हो जाएगा वन प्लस टू का पावर एट है, है ना, टू का पावर एट हो जाएगा और ये ओमेगा का पावर सिक्सटीन हो जाएगा। यहाँ आपका ये माइनस, ठीक है, और ये फोर का पावर फोर आ रहा है, इसको आप लिख सकते हैं टू का पावर एट, है ना। तो यहाँ से आपका ये टू का पावर आपका कितना हो जाएगा एट और ओमेगा का पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वन प्लस टू का पावर ओमेगा, ओमेगा का पावर सिक्सटीन है, है ना, ओमेगा का पावर सिक्सटीन है, इसको क्या लिख सकते हैं, तीन से डिवाइड कर लीजिए और ये पाँच और ये एक पंद्रह एक सोलह हो जाएगा आपका वो, ठीक है। यानी यहाँ पर आपके पास ओमेगा बच जाएगा, ठीक है, समझे, समझ रहे हैं ना। यहाँ पे क्यूब कीजिए और यहाँ पे फाइव कीजिए और इंटू ओमेगा एट, और यहाँ पे आप क्यूब कर लीजिए और ओमेगा कर लीजिए, ठीक है। तो ये वन और ये टू का पावर एट, ये तो वन हो जाएगा, कितना बचेगा सिर्फ ओमेगा और माइनस यहाँ भी टू का पावर एट, ओमेगा क्यूब आपका वन हो जाएगा और ये ओमेगा, ठीक है। ये और ये कैंसिल हुआ, आपके पास कितना बच गया वन, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग ओमेगा के साथ डील कर सकते हैं। यहाँ भी आपका आसान है, देखिए इसको खुद से कर लीजिएगा। यहाँ वन और प्लस ओमेगा स्क्वायर, इसके जगह पर आप माइनस ओमेगा यूज कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ वन और पहले ओमेगा फोर है, ओमेगा फोर को अभी आप देखें यहाँ पे क्या किए उसके साथ, है ना, ओमेगा फोर को इस तरह से, यानी ये आपका ओमेगा दे देगा, ठीक है। इसी तरह से इसको डील कर लीजिएगा और यहाँ मल्टीप्लीकेशन में उसका रिजल्ट वो आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन को आप खुद से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आपको यहाँ से प्रूव करना है कि इसका जो वैल्यू होगा वो माइनस वन के बराबर आएगा, ठीक है। चलिए कुछ अगर याद किया जाए तो हम लोग जो देखे थे क्या कि ओमेगा जो होता है वो माइनस वन और plus root three I by two के बराबर होता है, ठीक है। और ओमेगा स्क्वायर जो को हम लोग क्या लिए थे, माइनस वन और minus root three I by two के, ऐसा है।
है ना। तो रूट थ्री तो ऊपर नीचे दिख रहा है, वो माइनस वन नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ है ना, ये चीज़ आपको हिंट कर रहा है कि कुछ इस फॉर्म में आप लेके आ जाओ, ठीक है। और पावर भी 200 है, ठीक है। तो जैसे ही आप इस चीज़ को ओमेगा या ओमेगा स्क्वायर के फॉर्म पे लेके आते हो, फिर आप जो भी पावर हो आप डील कर सकते हो। अभी ये डील करना मुश्किल है, है ना। अभी आप यहाँ से उसको सॉल्व करने का कोशिश करो, मुश्किल है, ठीक है। तो कहीं नहीं कहीं ना कहीं कुछ हमको ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर के इस फॉर्म पे लेके आना पड़ेगा। तो कहने का मतलब अब इसमें भी माइनस वन है, यहाँ भी माइनस वन है, ठीक है। तो अब माइनस वन अगर हम लेके आ जाते हैं, दूसरी बात यहाँ रूट थ्री है, रूट थ्री है, यहाँ दोनों में रूट थ्री के साथ आई से मल्टीप्लाई हुआ हुआ है, है ना। और एक चीज आपको मालूम है कि आई स्क्वायर का जो वैल्यू होता है वो कितना होता है, माइनस वन। यानी कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर एक काम करना पड़ेगा कि पहले लिख लेते हैं ये आई प्लस रूट थ्री और ये माइनस आई और प्लस रूट थ्री, इसका पावर टू हंड्रेड है, यहाँ minus i minus root three. तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ से हिंट मिल रहा है कि आप इसको ऊपर और नीचे दोनों में आई से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। यहाँ से अगर आप आई से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है ना, है ना, यहाँ आप यहाँ भी आई से इसमें मल्टीप्लाई कर लीजिए और यहाँ भी आई से मल्टीप्लाई कर लीजिए, है ना। जो काम हम कर रहे हैं वो बैलेंस्ड है, क्या है, बैलेंस्ड, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो आप आई से कर लीजिए, जैसे ही आई से यहाँ आप मल्टीप्लाई कीजिएगा, i into i, i square जो कि कितना के बराबर हो जाएगा आपके माइनस वन, तो यहाँ पे ये माइनस वन और ये रूट थ्री आई, नीचे में भी आई इंटू आई, नीचे में आपका i into i, i square और पहले से वहां पे आपका माइनस है, यानी ये वन हो जाएगा, ठीक है। और ये प्लस रूट थ्री आई, ठीक है, ये रहा, कुछ आ गया उस फॉर्म पे आपका। और इसका पावर कितना है, टू हंड्रेड। यहाँ भी यही काम कीजिए, आप आई से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लीजिए तो आई स्क्वायर हो जाएगा जो कि माइनस वन और माइनस रूट थ्री आई, और नीचे में भी आपका आई स्क्वायर जो हो जाएगा वो माइनस वन और प्लस रूट थ्री आई के बराबर हो जाएगा। और इसका भी पावर कितना है आपके पास, टू हंड्रेड।
अब चलिए अब क्या किया जाए, तो या तो आप यहाँ अब टू से दोनों में डिवाइड कर लीजिए, या नहीं तो फिर आप यहीं से आ जाइए ना, क्या हो जाएगा ये, यहाँ से अगर टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये माइनस वन और प्लस रूट थ्री आई हो जाएगा, ठीक है। और, और यहाँ से जो हो जाएगा ये आपका two omega square is equal to minus one और माइनस रूट थ्री आई, ठीक है। तो चलिए आते हैं यहाँ, तो इसके जगह पे minus one plus root three i, इसके जगह पे क्या यूज कर ले, टू ओमेगा बाई। अब यहाँ देखिए ये दोनों प्लस है, ठीक है, प्लस है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप यहाँ से अगर इसमें माइनस से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये one plus root three i, जैसा रिक्वायरमेंट वैसा यूज करेंगे हम उससे, ठीक है। अब one plus root three i आ रहा है तो हम इसकी जगह पर क्या आप यूज कर लें, बोलिए, माइनस टू ओमेगा स्क्वायर और इसका पावर टू हंड्रेड, ठीक है, प्लस। अब यहाँ क्या आ रहा है, minus one minus root three i, इसके जगह पर क्या यूज कर लेंगे, टू ओमेगा स्क्वायर और इसके जगह पर आपका टू ओमेगा और इसका पावर टू है, है ना। कैंसिल कैंसिल, अब आ जाइए, माइनस है, माइनस का पावर क्या है, टू हंड्रेड, इवन है, प्लस हो जाएगा, क्या बचा आपके पास, वन प्लस ओमेगा और इसका पावर कितना, टू हंड्रेड, और यहाँ क्या बचा, ओमेगा का पावर टू हंड्रेड। अभी अभी आपको बताया गया था कि अब जब वन बाई ओमेगा आ रहा है तो इसके जगह पर आप क्या यूज कर लीजिए, ओमेगा स्क्वायर कर सकते हैं, है ना। तो ये आपका ओमेगा स्क्वायर है और इसका पावर कितना है, टू हंड्रेड, और ये ओमेगा का टू हंड्रेड। अब चलिए, तो ये two hundred into two four hundred हो जाएगा, ठीक है। फोर हंड्रेड है तो इसको डील करने के लिए तीन से डिवाइड कर लीजिए, है ना। फोर हंड्रेड है, इसको तीन से डिवाइड कीजिए, ठीक है, है ना, तो वन थर्टी थ्री टाइम्स हो जाएगा, यानी थ्री नाइन्टी नाइन, एक बच रहा है फोर हंड्रेड के लिए, क्या कर लीजिएगा, ओमेगा, ठीक है। तो ये फोर हंड्रेड हो गया। अब यहाँ टू हंड्रेड है तो थ्री से डिवाइड कीजिए, ये आपका हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, है ना। तो ये आपका हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, यानी वन नाइन्टी एट हो जाएगा, है ना, अट्ठारह उन्नीस, one ninety eight plus into omega square कर लीजिए, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से ये हुआ कि ये तो आपका, ये दोनों वन हो जाएगा, तो यानी यहाँ पे आपके पास बचा ओमेगा और यहाँ पे बचा ओमेगा स्क्वायर, और ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर कितना होता है, माइनस वन होता है, है ना।
ये सब प्रॉपर्टी तो हम लोग पहले ही देख चुके हैं, है ना। ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर जो है वो आपका माइनस वन हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसके साथ हम डील कर सकते हैं। बस ये सब प्रॉपर्टी आपको मालूम होना चाहिए कहाँ पर कैसे क्या यूज करना है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। प्रैक्टिस कीजिए अच्छे से, आ जाएगा ये सब भी, है ना, और ज़्यादा टफ नहीं है। If n is the, n is a positive integer तो प्रूफ करना है, यही एक अननोन पावर है, ठीक है, जिसका, जिसकी बात हम पहले किए थे, ठीक है ना, स्पेस ना होने की वजह से। चलिए अब यहीं पे हम लोग डिस्कस करेंगे इस चीज़ को, ठीक है, कि अगर n आपका कोई पॉजिटिव इंटीजर है तो आपको प्रूफ करना है कि इसका वैल्यू या तो दो होगा या फिर माइनस वन होगा, ठीक है। चलिए आते हैं, देखते हैं क्या है आपके पास। ये आपका माइनस वन और क्या है, रूट में, अंडर रूट माइनस थ्री है ना, तो इसको आप रूट थ्री आई लिख सकते हो और बाई में टू, और इसका पावर कितना है एन, और यहाँ से ये माइनस वन और माइनस ये आपका root three I by two है और इसका पावर एन है, तो इसका वैल्यू टू होगा या फिर वन होगा, माइनस वन होगा, ये आपको दिखाना है। तो आपको मालूम है कि इसको क्या बोलते हैं आप, ओमेगा, ओमेगा का पावर एन हो जाएगा, इसको ओमेगा स्क्वायर बोलते हो तो ओमेगा, ठीक है। बस अब इसी चीज, इसी को बताना है कि इसका जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, टू होगा या फिर माइनस वन होगा। तो चलिए अभी अभी आपको हम बताए क्या कि जब भी ओमेगा के पावर से, अननोन पावर से, हायर पावर से जब आपको डील करना हो तो उस पावर को आप तीन से डिवाइड करें, ठीक है। तो चलिए अगर हम इस पावर को तीन से डिवाइड करते हैं, ठीक है, अब बोल भी रहा है according as n is a multiple of three और not a multiple of three, तो आते हैं पहले अगर एन में डिवाइड करते हैं, ठीक है, तो क्या होगा। एक चीज देखिए यहाँ पे, अगर हम तीन से तीन में डिवाइड करते हैं या तीन का अगर मल्टीपल लेते हैं, ठीक है, रिमाइंडर क्या बचेगा आपके पास, जीरो। अगर तीन से आप चार में डिवाइड करते हैं रिमाइंडर वन बचेगा, ठीक है। फिर तीन से अगर आप पांच में करते हो दो बचेगा, ठीक है। फिर तीन से अगर आप छः में करते हो तो रिमाइंडर फिर आपके पास जीरो आ जाता है। यानी कहने का मतलब कि अगर आप तीन से डिवाइड कर रहे हो यहाँ, तो क्या क्या रिमाइंडर मान लेते हैं एम टाइम्स ये लग रहा है, ठीक है, क्या क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है, वन हो सकता है और टू हो सकता है, है ना, यही हो सकता है, ठीक है। तो कहने का मतलब कि यहाँ से आप n को n को क्या क्या ले सक, ले, ले सकते हो, एक ले सकते हो थ्री एम, दूसरा ले सकते हो थ्री एम प्लस वन, ठीक है, और फिर ये थ्री एम प्लस टू, यही तीन आपके पास आ रहा है, है ना। देख पा रहे हो ना रिमाइंडर आपका यहाँ पे क्या क्या है, या तो जीरो है, वन है और टू है। उसके बाद जैसे ही छः छः पे आए यानी तीन का मल्टीपल हुआ तो फिर रिमाइंडर जीरो यानी रिपीट हो गया। यानी कहने का मतलब कि हम यहाँ से या तो जीरो, वन या फिर टू ले सकते हैं, ठीक है, ऐसा कर लिए, ठीक है। ये क्लियर है, ये कॉन्सेप्ट क्लियर है आपका कि अगर आप तीन से डिवाइड कर रहे हो तो आपके पास जीरो, वन और टू यही रिमाइंडर बचेगा। तो इस तरह से फिर आपको जब पावर को तीन से डिवाइड कर रहे हो तो हम ऐसा लिख सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये जो है ये तीन का मल्टीपल है, बोला है according as n is a multiple of three और not a multiple of three, तो ये जो है ये मल्टीपल ऑफ थ्री है और ये दोनों मल्टीपल ऑफ थ्री नहीं, ठीक है, तो नहीं है। तो चलिए निकालते हैं इसका वैल्यू। तो आ जाइए केस वन, उसमें दो बात बोला है आपको, ठीक है, कि n is a multiple of three। तो आ जाते हैं, लिख लेते हैं कि when n is multiple of three, ठीक है, यानी यहां से n is equal to आप थ्री एम यूज कर सकते हो, ठीक है। तो आ जाओ, क्या हो जाएगा देख ले देख लेते हैं यहां से। ओमेगा का पावर n के जगह पर आप थ्री एम यूज कीजिए और फिर ओमेगा का पावर टू एन है तो ये यूज करेंगे तो ये आपका सिक्स एम हो जाएगा, ठीक है। ओमेगा क्यूब दिख रहा है ना, यहाँ भी क्यूब है, यानी चलिए इसको थोड़ा सा आपको रीअरेंज कर दे, आ जाओ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, और यहां से टू एम कर लो, ठीक है। क्यूब है, वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, वन प्लस वन यानी कितना, टू, एक आ गया। आगे की बात करते हैं, अब आते हैं केस टू, है ना, जब n is not a multiple of three, ठीक है, व्हेन n लिख लीजिएगा not a multiple of three, यहाँ लिखा हुआ है ना, एक केस कर लिए मल्टीपल के लिए, तो यानी कहने का मतलब आइए हम डायरेक्ट ये लेना चाह रहे हैं कि एक बार n is equal to कितना है आपका three m plus one use करते हैं, यानी कहने का मतलब n is not a multiple of three। तो आ जाइए यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए ओमेगा इसका पावर n यानी आपका ये थ्री थ्री एम प्लस वन और प्लस ओमेगा स्क्वायर, यानी इसका पावर हो जाएगा आपका टू से इंटू हो जाएगा सिक्स एम प्लस टू, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, पावर ऐड है, आप इसको ऐसा लिख सकते हैं कि थ्री एम इंटू ओमेगा का पावर वन, ठीक है। बेस सेम है तो मल्टीप्लिकेशन में पावर क्या होता है, ऐड हो जाता है, एक्सपोनेंट में आप पढ़े होइएगा, ठीक है। यहाँ पे ये सिक्स एम और ये ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। अभी अभी देखें जब ये थ्री एम और सिक्स एम है तो रिजल्ट कितना दे रहा है, ये भी वन और ये भी वन दे रहा है, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये वन हो जाएगा तो यहाँ पर ओमेगा बचेगा, ये भी आपका वन हो जाएगा तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, ओमेगा स्क्वायर, और ये कितना के बराबर होता है आपके, omega plus omega square minus one के बराबर होता है, ठीक है। एंड एक और है, उस पर भी देख लेते हैं क्योंकि यहाँ पर दो ही वैल्यू आपको मिल रहा है, टू और माइनस वन। तो चलिए अगला क्या है, n is equal to three m plus two है। तो आते हैं यहाँ पे ओमेगा का पावर ये थ्री एम प्लस टू और यहाँ से ओमेगा का पावर ये आपका सिक्स एम और प्लस कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, जब टू से इंटू होगा तो सिक्स एम प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है। फिर वही कहानी है, यहाँ से आप लिख लीजिए three m into omega square, यहाँ से ओमेगा का power six m into four, ये वन ये भी वन है ना। याद रखिएगा जब भी ओमेगा का पावर जब भी तीन का मल्टीपल हो झट से आप उसको वन कर लीजिए, ठीक है ना। जहां भी ये omega cube one, omega six one है ना, ओमेगा का पावर ट्वेल्व ऐसा वन है ना, फिफ्टी वन है ना, कितना वन, क्या है ये सब तीन का मल्टीपल है। पावर जो भी देख रहे हैं ये सब तीन का मल्टीपल है, जहां भी तीन का मल्टीपल देखे ओमेगा पे पावर है ना, तो ये वन हो जाएगा। ये आपका ओमेगा स्क्वायर और ये ओमेगा फोर बचा, ओमेगा स्क्वायर को रहने दीजिए, फोर के साथ आप इस तरह से डील कर लीजिए तीन और एक पे, ठीक है। तो ये आपका ओमेगा स्क्वायर और ये आपका वन हो जाएगा, तो ओमेगा फिर से वही रिजल्ट आया जो कि कितना के बराबर होगा, माइनस वन। तो इस तरह से ये आपका प्रूव्ड हुआ, लिख दीजिए यहाँ पर हेंस प्रूव्ड, ठीक है। क्या क्या हुआ कि जब तीन का मल्टीपल ले रहे हैं आप, ठीक है, तो रिजल्ट आपके पास टू आ रहा है, ठीक है। जब तीन का मल्टीपल नहीं ले रहे हैं, ठीक है ना, यानी इस तरह से ये थ्री एम प्लस वन और ये थ्री एम प्लस टू ले रहे हैं, तो इस दोनों का रिजल्ट क्या आ रहा है आप देख पा रहे हो, कितना, माइनस वन, ठीक है। तो इस तरह से जो आपको दिया था, दिया गया था प्रूफ करने के लिए, प्रूफ हुआ। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, नोट कर लीजिए इसको, है ना। <coughs> बोल रहा है कि if omega is an imaginary cube roots of unity then find the value of this one. ठीक है, इसका वैल्यू आपको बताना है क्या होगा। तो चलिए क्या है, a plus b omega plus c omega square by c plus a omega और plus b omega square plus ये रहा। अब अगर इसको हम एलसीएम ले, मल्टीप्लाई करें, तीन यहाँ है, तीन टर्म इसमें है, कितना लेंदी मल्टीप्लिकेशन होगा, है ना। मगर कुछ ओमेगा का जो हमारे पास प्रॉपर्टीज है, है ना, अगर उसका कुछ इस्तेमाल करें तो शायद काम बहुत आसान हो जाए मेरा, है ना। आपको मालूम है ओमेगा क्यूब जो होता है वो कितना होता है, वन होता है, यही है ना। अब जरा ये ऊपर और नीचे वाले को जरा गौर से देखिए, आप क्या देख पा रहे हैं, यहाँ सी के साथ ओमेगा स्क्वायर है, यहाँ सी के साथ क्या है, खाली है ना, यहाँ ए है और यहाँ ए ओमेगा है, ठीक है, ऐसा ही कुछ उसमें भी है, ठीक है। अगर हम एक थोड़ा छोटा सा काम अगर इसमें यहाँ पर हम करते हैं, ठीक है, तो यहाँ सी का ओमेगा स्क्वायर आपको दिख रहा है और यहाँ सी दिख रहा है। अगर इसको भी हम सी बना लें, एक को बनाएंगे बाकी अपने आप बराबर मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। इसको अगर हम सी बना ले तो मेरा काम हो जाएगा, ठीक है। यहां भी देखिए सी ओमेगा स्क्वायर है और यहाँ आपका सी ओमेगा है, ठीक है। या हाँ, इस पर फोकस कीजिए, यहाँ ए पे, यहाँ ए है और यहाँ ए ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। अगर इसको हम ए बना लें तो ए कैसे बनेगा अगर यहाँ पे ओमेगा क्यूब हो जाता है, ठीक है। यहाँ भी सी कैसे आएगा अगर यहाँ पर ओमेगा क्यूब आ जाता है तो, ठीक है। यानी एक छोटा सा काम कीजिए और देखिए क्या होता है। यानी कहने का मतलब आप इसमें ऊपर और नीचे ओमेगा से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। आप ओमेगा से मल्टीप्लाई करके एक बार देखिए, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो डिवाइड भी करना होगा, ठीक है।
अरे और प्लस यहाँ भी वही काम करते हैं, यहाँ ए है, यहाँ ए ओमेगा स्क्वायर है, ओमेगा क्यूब हो जाएगा। चलिए ओमेगा से करके देखते हैं, ठीक है। तो ये आपका ए प्लस बी ओमेगा और प्लस सी ओमेगा स्क्वायर, और यहाँ आपका बी प्लस सी ओमेगा और प्लस ए ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। तो चलिए ऊपर में ही कर लेते हैं, ठीक है, या अगर आपका दिल है नीचे में तो नीचे में भी कर सकते हैं, खैर ऊपर में ही कीजिए। चलिए ओमेगा से करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ए ओमेगा और प्लस बी ओमेगा स्क्वायर और ओमे, सी ओमेगा क्यू, तो ओमेगा क्यू कितना हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा, तो रहने देते हैं। और नीचे में इस ओमेगा से मल्टीप्लाई नहीं करते हैं, क्योंकि जैसे ही ओमेगा से मल्टीप्लाई किए, देखिए ये वाला टर्म आपको पूरा मिल गया। देखिए ए ओमेगा, यहाँ भी ए ओमेगा है, प्लस सी प्लस सी और बी ओमेगा ना, बी ओमेगा स्क्वायर मिला ना, हाँ नीचे में भी आपका क्या है, बी ओमेगा स्क्वायर है, ठीक है, यानी मिल गया ना। देखिए पहले एक बार लिख लीजिए, ये आपको इसको आप रीअरेंज करके A omega plus B omega square और प्लस सी लिख लीजिए ना, क्या दिक्कत है, है ना। देखिए ये और ये आपका दोनों सेम मिल गया, होगा क्या, ये कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा यहाँ पर आपका सिर्फ वन बाई ओमेगा। अब जरा आगे बढ़ते हैं, यहाँ यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर ओमेगा से मल्टीप्लाई करते हैं तो ए ओमेगा, ठीक है, यहाँ क्या है, ए ओमेगा स्क्वायर है, बी ओमेगा स्क्वायर, मगर यहाँ बी है, नहीं काम बन रहा है, है ना, काम नहीं बन रहा है। तो अगर इससे करे तब, इससे करे तब चेक कर, करना होगा, क्या है देखते हैं कि अगर यहाँ आप मल्टीप्लाई करते हो तो क्या हो जाएगा, A omega square, A omega square, ठीक है, और बी इसमें करते हैं तो बी ओमेगा क्यू यानी बी बच जाएगा आपके पास, है ना, B omega into omega square, B omega cube यानी बी बचेगा, और यहाँ सी ओमेगा का पावर फोर हो जाएगा। तो इसको हम कैसे डील कर सकते हैं, क्यू इंटू ओमेगा यानी ओमेगा बचेगा, ठीक है, यानी आपके पास सी ओमेगा बच गया, ठीक है, और नीचे में आपका ओमेगा स्क्वायर और ये बी प्लस सी ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर। अब देख पा रहे हो ये और ये सेम हो गया, B B A omega square, A omega C omega C omega.
ठीक है, क्या बचा आपके पास यहाँ, वन बाई ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, आगे वन बाई ओमेगा को क्या लिख सकते हो, ओमेगा स्क्वायर, और वन बाई ओमेगा स्क्वायर को ओमेगा, जो कि कितना के बराबर होगा आपके, माइनस वन, है ना। तो कुछ ये सब जो ओमेगा का प्रॉपर्टीज है उसको अप्लाई करने आना चाहिए, है ना। देखिए क्या किया, सिंपल सा छोटा सा वर्क दोनों जगह कर दिए। ये इतना जो लंबा चौड़ा सा टर्म दिख रहा था, है ना, छोटा सा टर्म में आके आपके कन्वर्ट हो गया और रिजल्ट दे के गया वो। ठीक है, नेक्स्ट बोल रहा है कि if x plus one by x is equal to one, then आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है इसका। ठीक है, चलिए है ऐसा तो देखते हैं। सबसे पहले क्या है कि जो आपको दे रहा है क्या है गिवन, कि x, x plus one by x is equal to one है। ठीक है, तो यहाँ से, यहाँ से एलसीएम ले लीजिए, ये आपका x, ये x square plus one is equal to one हो जाएगा। ये आपका x square plus one is equal to x, तो ये आपका हो जाएगा x square minus x plus one is equal to zero. ठीक है, यहाँ से वही क्वाड्रेटिक फॉर्मूला पे आ गया आपका, सेट कर लीजिए तो माइनस वन तो माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, है ना, one plus minus under root one minus one minus, है ना, यानी b square minus four a c जो कि वन ही है, आप आई में टू ए, यानी वन, और यहाँ से आपके पास रूट थ्री बचेगा माइनस में, यानी ये आपका root three i by two. ठीक है, तो यानी यहाँ से आप इसको लिख सकते हैं कि वन और plus root three i by two, और ये किए one one minus root three i by two. ठीक है, आगे तो माइनस होता था, है ना, आगे माइनस होता था। अब क्या करें, कुछ नहीं, सिंपल सी बात है। देखिए आपको मालूम है कि ओमेगा जो होता है वो माइनस वन और plus root three i by two के बराबर होता है, मगर यहाँ पर आपको कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है। ठीक है, और ओमेगा स्क्वायर जो होता है वो आपका माइनस वन और minus root three i by two के बराबर होता है। ठीक है, ये सब पहली पहली दफ़ा कर रहे हैं तो ज़रा डिटेल में बता रहे हैं, ये सब चीज़ याद रखिएगा। अब हर जगह ये सब इतना कैलकुलेट करने चलेंगे तो वक्त लग जाएगा, ठीक है ना। मगर चलिए आपको सीखना है, अभी स्टार्टिंग है, ठीक है। तो चलिए काम करते हैं। अगर यहाँ से आप माइनस से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, one minus root three i by two. ये सब रिजल्ट याद रखिएगा, है ना, माइंड में ही फटाफट कैलकुलेट कीजिए, वहाँ डालिए और सिंप्लीफाई कीजिए उसको, है ना। ये रहा। अगर यहाँ अगर माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये one plus root three i by two, है ना। यानी जो वैल्यू आपको इस तरह से मिल रहा है ये कहीं ना कहीं ओमेगा के आसपास भटक रहा है, है ना, ओमेगा ओमेगा स्क्वायर के आसपास है, ठीक है। मगर आपको मालूम है कि यहाँ माइनस होता है, यहाँ माइनस होता है, जो इसमें तो वन ही दिख रहा है, माइनस दिख नहीं रहा है, तो नहीं दिख रहा है तो कुछ इसमें आगे पीछे करने का सोचिए, माइनस मल्टीप्लाई कीजिए, आएगा वो रिजल्ट, है ना। तो चलिए यहाँ से, यानी कहने का मतलब, यानी ये एक जो है आपका वन प्लस वाला जो ये है ये माइनस ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा और ये one minus root three i by two जो है वो माइनस ओमेगा हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। इसको यहाँ से हम हटाने वाले हैं, इस चीज़ को नोट कर लीजिए, ठीक है। अब जब आपके पास पूछ रहा है कि x का पावर टू हंड्रेड और, टू थाउजेंड और वन बाई एक्स का पावर टू थाउजेंड, उसका वैल्यू क्या होगा, ठीक है। इसको नोट कर लिए। चलिए अब आपका x का दो वैल्यू आया, तो चलिए वन बाई वन दोनों के लिए देख लेते हैं, ठीक है, कि जब x is equal to minus omega होगा तब क्या करेंगे, ठीक है। तो आइए, क्या है आपके पास, x का पावर टू थाउजेंड और यहाँ भी टू थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ से माइनस ओमेगा का पावर टू थाउजेंड और वन बाई माइनस ओमेगा का पावर टू थाउजेंड, ठीक है। निगेटिव का पावर इवन है, पॉजिटिव हो जाएगा, टू थाउजेंड हो जाएगा। अब टू थाउजेंड के लिए डिस हम लोग डील कर लेते हैं। तो अभी अभी आपको स्टार्टिंग में भी है ना बताया गया था कैसे डील करेंगे, तीन से डिवाइड करेंगे, ठीक है। यानी ये तो आपका टू थाउजेंड हो जाएगा, तो यानी ओमेगा का पावर थ्री और इसका पावर सिक्स सिक्स और यहाँ क्या आ जाएगा, ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, तो ये आपका वही काम है, क्यूब और ये सिक्स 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 और ये ओमेगा स्क्वायर, ये वन हो जाएगा आपका, ये ओमेगा स्क्वायर और plus one by omega square, है ना। अभी अभी ये भी आया था, है ना, one by omega square omega और ये माइनस वन, ठीक है।
अब आ जाइए, अब जब x का वैल्यू आप, अब जब यहाँ पर x आप माइनस ओमेगा स्क्वायर लेते हो तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ से ये हो जाएगा आपका आ, x के जगह पर रख लो तो माइनस ओमेगा स्क्वायर का पावर टू थाउजेंड है ना, और plus minus one by omega square का पावर टू थाउजेंड, ठीक है, प्लस हो जाएगा ओमेगा का पावर फोर थाउजेंड, ठीक है, और वन बाई ओमेगा का पावर फोर थाउजेंड, ठीक है, फोर थाउजेंड से डील कर लेते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा, तीन से डिवाइड कर लो फोर थाउजेंड को, ठीक है, zero three three are nine, one zero three three are nine, one zero three three nine one, है ना, यानी तेरह सौ तैतीस, ठीक है। तो चलिए जब यहाँ पर डील तीन से डिवाइड करेंगे तो ये तेरह सौ तैतीस है ना इंटू थ्री है ना, तो ये आपका हो जाएगा three thousand nine hundred ninety nine है ना, चार हजार है ना, यानी यहाँ ओमेगा बचेगा और नीचे में भी अब देखिए ये वन हो जाएगा, यहाँ पर तो स्पेस कम हो रहा है, चलिए लिख ही देते, एक को लिख दिए तो दूसरा को क्या छोड़ना, one three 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 और ओमेगा बचेगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये ओमेगा और ये बचने वाला है वन बाई ओमेगा आपका ओमेगा स्क्वायर जो कि माइनस वन, तो ये रहा। तो इस तरह से जो इसका वैल्यू होगा वो कितना के बराबर होगा, दोनों में क्या दिख रहा है आपको, माइनस वन ही आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उम्मीद है कि इस तरह के क्वेश्चन के साथ आप इजीली डील कर लेंगे, जहां भी ओमेगा इन्वॉल्व हो रहा है वहां से आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। If x square plus x plus one is equal to zero then prove करना है कि ये फिफ्टी फोर के बराबर होगा। क्या दे रहा है, वन से शुरू होके और x का पावर ट्वेंटी सेवन तक, अभी अभी जस्ट किए, अभी टू थाउजेंड के साथ डील कर लिए, ठीक है। तो चलिए आइए यहाँ पर देखते हैं इसको कैसे करेंगे। ये x square plus x plus one is equal to zero दे रहा है, है ना। तो स्टार्टिंग में ही देखे थे, यहाँ से x का जो वैल्यू आएगा क्या, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर होगा, यही होगा ना। तो चलिए एक वैल्यू ले लेते हैं यहाँ से, x is equal to omega लेके ही इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। वन बाई वन देखते हैं। पहला क्या है आपका x plus one by x है ना, तो ये ओमेगा अब प्लस वन बाई ओमेगा, ठीक है, यानी ओमेगा अब प्लस ये one by omega omega square जो कि कितना आएगा माइनस वन, यानी x plus one by x आपका माइनस वन आ रहा है, ठीक है। स्क्वायर पे देख लेते हैं, ठीक है, तो ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, और plus one by omega square, माइनस वन, ठीक है, यानी इसका और देख लेते हैं, स्क्वायर के बाद एक क्यूब भी देख लेते हैं, तो क्यूब के साथ तो टेंशन ही नहीं है, ओमेगा क्यूब अब plus one by omega cube, ये भी वन और ये भी वन, वन बाई वन यानी कितना टू हो जाएगा, ठीक है। स्टार्टिंग में ही बताए थे, तीन का जहां मल्टीपल अगर दिख रहा है वहां टेंशन लेने की बात नहीं है, सीधा वन लिखने का, ठीक है। अब आ जाइए जरा फोर पे चेक कर लेते हैं, उसके बाद अब सत्ताईस तक थोड़ी चेक करते रहेंगे, नहीं ना। तो x का पावर फोर और ये तो ये हो जाएगा ओमेगा का पावर फोर और ये फोर, यहाँ से क्या हो जाएगा आपका ये ओमेगा क्यू इंटू ओमेगा है ना, और फिर ये one by omega cube into omega, ये भी यानी यहाँ से ओमेगा और प्लस वन बाई ओमेगा बचेगा, कहाँ आया यही है ना, कितना माइनस वन। फिर अगर फाइव पे चेक करते हैं तो फाइव पे क्या होगा ओमेगा स्क्वायर फिर माइनस वन, ठीक है। फिर सिक्स पर जब चेक करेंगे तो तीन का मल्टीप्लाई आया तो वहां पे रिजल्ट क्या आएगा टू आएगा, ठीक है ना। यानी एक पैटर्न आपको समझ में आ गया कि कहाँ पे माइनस वन होने वाला है और कहाँ पे आपका टू होने वाला है, ठीक है ना। तो जहां जहां x का पावर ये तीन का मल्टीपल दिख रहा है वहां वहां रिजल्ट टू आने वाला है, उसके अलावा हर जगह आपको क्या मिलने वाला है माइनस वन मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए तो देखते हैं, तो कहने का मतलब कि आपको वैल्यू निकालना है x plus one by x, ठीक है, इसका स्क्वायर है, फिर एक्स स्क्वायर और plus one by x square है, ठीक है, प्लस फिर इसी तरीके से ये जाएगा, कहाँ तक जाएगा अभी देखते हैं, प्लस और हम ए, एक काम करते हैं कि जो भी तीन का मल्टीपल है उसको एक साथ रखते हैं और जिसमें तीन का मल्टीपल नहीं है उसको हम लोग एक साथ रखते हैं, ठीक है। तो जहां जहां तीन का मल्टीपल है कहाँ कहाँ है, एक तो आपका एक्स क्यू और plus one by x cube पे है, फिर आपका ये सिक्स और ये सिक्स पे होगा, ठीक है, फिर नाइन पे है ना, ट्वेल्व पे, फिफ्टीन पे, इसी तरह से लास्ट में आपका कितना है ट्वेंटी सेवन, यही है ना, यहां तक है ना। कितना टर्म है सब में और सब पे स्क्वायर भी है, डालते जाइएगा, ठीक है। तो तो चलिए क्या कितना तक हुआ इसमें, तीन छः सत्ताईस तक, यानी इसमें नौ जगह ऐसा आ रहा है। क्या ये टोटल कितना हो जाएगा, ये टोटल नाइन है। टोटल कितना? नाइन है, नाइन टर्म्स है, हो जाएगा इसमें। तो इधर नाइन है तो इधर क्या बचेगा आपके पास, ये जो इस तरह से यानी जहां पर माइनस वन आने वाला है, है ना, वो कितना हो जाएगा, नौ ये गया। टोटल कहां से शुरू हुआ था, देखिए एक से शुरू होकर सत्ताईस तक गया था, है ना। तो जो तीन का मल्टीपल वाला है नाइन है, तो ये कितना बचेगा, ये जो हम लोग लिख रहे हैं, यानी यहाँ पर अगर हम लिख ले, लास्ट लिख ही देते हैं कि ये ट्वेंटी सिक्स और वन बाई एक्स का पावर ट्वेंटी सिक्स है ना, इसका स्क्वायर। ये जो टोटल है ये कितना होगा, एटीन होगा, है ना, अट्ठारह और नौ सत्ताईस, है ना, टोटल सत्ताईस दिख रहा है ना आपको इस तरह से, ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो चलिए हो गया ना, मसला हल हो चुका है। आइए देखते हैं क्या होगा। ये जो भी यहां पर दिख रहा है टर्म्स, इसका रिजल्ट क्या है आपके पास, माइनस वन, ठीक है, और सब पे क्या है, स्क्वायर है, तो प्लस हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये अट्ठारह है ना, अट्ठारह बार मल्टीप्लाई कर लीजिए और इंटू वन हो जाएगा, ठीक है। अरे भैया यहाँ पे one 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 one, one को अगर अट्ठारह बार जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, अट्ठारह ही होगा। चलो हम इंटू वन भी लिख दिए और अच्छे के लिए। आगे बढ़ते हैं, इसमें यहाँ स्क्वायर है, ठीक है, तो देखो क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू, इसका वैल्यू आपका जो तीन का मल्टीपल है इसका वैल्यू कितना आ रहा है, टू आ रहा है, ठीक है। तो चलिए नाइन टाइम्स है, तो नाइन और इंटू टू का स्क्वायर, यहाँ वन का स्क्वायर भी लिख, माइनस वन का स्क्वायर लिखोगे वो वन ही होगा, ठीक है, लिख ही देते हैं जब सब लिख ही रहे हैं तो माइनस वन का स्क्वायर, ये नहीं, ये आपका अट्ठारह और ये नाइन और इंटू फोर, ठीक है, अट्ठारह प्लस थर्टी सिक्स कितना, तो इस तरह से डील कर सकते हो, ठीक है। कॉन्सेप्ट यही था, ठीक है, कि कुछ हम लोग पैटर्न देख लिए कि किस पैटर्न में ये जो आपका एक जो सीक्वेंस गिवन है जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी तीन का मल्टीपल है, एक्स पर है ना, पावर जो देखो तीन का मल्टीपल है, वो सब क्या हो रहा है, रिजल्ट टू दे रहा है, और बाकी जो भी है वो सब आपका माइनस वन दे के जा रहा है, सब माइनस वन दे के जा रहा था, फोर वाला भी माइनस वन, और जो तीन का मल्टीपल है वो दो दे के जा रहा है। बस आपको जरूरी नहीं है कि हम एक से लेकर सत्ताईस तक सबको कैलकुलेट करते चले, है ना, बस एक जो पैटर्न बन रहा था उस पैटर्न को देखें, समझें, और उससे फिर हम लोग डायरेक्ट रिजल्ट इस तरह से लिख लेंगे। क्लियर है? तो यही रहा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। अब ये है थोड़ा फैक्टराइजेशन पे, ठीक है ना, कि कुछ आपको यहाँ पर एक्सप्रेशन गिवन है, ठीक है, इसको लीनियर फैक्टर्स में इसको रिजॉल्व करना है, ठीक है। चलो देखते हैं क्या किया जा सकता है यहाँ पे। अभी आपको मालूम है कि कुछ इस तरह से कि अगर हम आपको इसको सॉल्व कर फैक्टराइज करने के लिए दें तो क्या करते हैं, आप मिडिल टर्म को स्प्लिट करते हैं, है ना, यही करते हैं ना। यहाँ से x कॉमन करते हैं तो x minus three minus two common कर लेंगे, x माइनस थ्री, ये दोनों इक्वल हुआ। फिर इसको हम लोग कॉमन करते हैं तो इस तरह से हम लोग फैक्टर, तो यही यहाँ पर लीनियर फैक्टर में आपको रिजॉल्व करना है यहाँ, ठीक है। इसमें कितना था, तीन टर्म था, मिडिल टर्म को स्प्लिट करके चार टर्म बनाए यहाँ पे और दो दो को एक साथ रखें, ठीक है। ये तो बहुत बेसिक बात है, ठीक है। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे क्या करें, यहाँ भी कुछ मिडिल टर्म के साथ आपको छेड़छाड़ करना पड़ेगा, है ना। तो चलिए क्या कर सकते हैं, ये फैक्टर हमको बनाना है, लीनियर फैक्टर में लेके आना है। अब उसके लिए तो कुछ ना कुछ उपाय लगाना पड़ेगा बीच में। अब आपको मालूम है, अब यहाँ पर यूज कर लो आप ये, ये माइनस वन दिख रहा है ना यहाँ पे, तो एक काम करो, अब इस माइनस के जगह पे आप ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर रख लो और यहाँ ए बी और ये प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर इस माइनस के जगह पर ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर रख लेते हैं इंटू ए बी और प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, ए बी ओमेगा और plus A B omega square और प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। अब चलो अब कुछ कॉमन लेते हैं यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से जब आप ए कॉमन करो तो क्या हो जाएगा, A plus B omega plus, या यहाँ पे मामला फंसा है ना, इसमें ए प्लस बी ओमेगा आ रहा है तो इसमें भी कुछ ए प्लस बी ओमेगा आना चाहिए। अब क्या हो, बी अगर कॉमन कर लेते हो आप तो यहाँ ए ओमेगा स्क्वायर बच रहा है, है ना, मामला फंसा। तो एक काम कर सकते हैं, जब CubeRoots OfUnity का सारा प्रॉपर्टी हमको मालूम है ही है, कुछ इसके साथ ऐसा ना कर दें, लगा सकते हैं, है ना। ओमेगा क्यूब आपका कितना होता है, वन होता है। अब अगर ऐसा आप कर लिए तो देखिए अब क्या होगा, अगर यहां से आप बी ओमेगा स्क्वायर कॉमन कर लेते हो तो यहां पर क्या हो जाएगा, ए प्लस बी ओमेगा, है ना।
है ना, क्लियर है ना। जैसे ही बी ओमेगा स्क्वायर लीजिएगा यहाँ पर ए बचेगा और यहाँ से बी स्क्वायर है तो बी ओमेगा स्क्वायर तो ओमेगा बच जाएगा आपके पास। ये दोनों देखें आपके पास सेम हो गया, तो ए प्लस बी ओमेगा रहा, कॉमन कर लिए, और इधर बच गया आपके पास A plus B omega square. तो इस तरह से हम लोग इसको फैक्टराइज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, यहाँ क्या कर सकते हैं, यहाँ पे प्लस में, ठीक है, तो उस प्लस के साथ कैसे डील करेंगे, तो कुछ नहीं, ये आपका ए स्क्वायर और माइनस और माइनस ऑफ ए बी और प्लस बी स्क्वायर कर लीजिए आप, ठीक है, क्योंकि यहाँ तो माइनस वन था तो माइनस वन के जगह पर हम लोग यूज कर लिए, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर फिर माइनस लेके आए हैं और इस माइनस के जगह पे इसके जगह पर हम लोग यूज कर लेंगे ओमेगा और प्लस ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, और इधर आपका माइनस ए बी है और ये आपका बी स्क्वायर है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा A square minus A B omega minus A B omega square और प्लस यहाँ बी स्क्वायर है और ओमेगा क्यूब लगा लीजिए, फिर वही चीज़ है आपके पास, ठीक है। तो यहाँ से ए कॉमन कीजिए तो ए माइनस बी ओमेगा, यहाँ से आप minus B omega square common कर लीजिए, है ना, तो ए माइनस कर रहे हैं, यहाँ प्लस है तो ये माइनस और आपके पास बी ओमेगा बचेगा, ये दोनों आपका फैक्टर आ गया ए माइनस बी ओमेगा, तो इधर क्या बच जाएगा आपके पास A minus B omega square. तो इस तरह से आप रिजॉल्व कर सकते हैं फैक्टर्स में, ठीक है ना, ओमेगा का यूज करके, ठीक है। थर्ड आते हैं, तीसरा देखिए क्या है, ये आपका ए क्यूब और प्लस बी क्यूब है। A cube plus B cube क्या होता है आपका, ए प्लस बी और A square minus A B और प्लस बी स्क्वायर, है ना, क्या हुआ है, है ना, आप लोग कर लीजिएगा डिटेल में, ठीक है ना, अभी मेरे सामने है। चलिए इसको यूज कर लेते हैं। यहाँ क्या, A plus B omega, A plus B omega और फिर A plus B omega square, ठीक है। वही कहानी यहाँ भी कुछ होगा, यहाँ A minus B, A cube minus B cube जो होता है वो A square plus A B और प्लस बी स्क्वायर होता है। तो एक तो फैक्टर आपका ए माइनस बी है, इसके साथ कुछ करना ही नहीं है, A square plus A B और प्लस बी स्क्वायर की जगह पर यही है ना ये, इसके लिए क्या आया आपके पास, ए माइनस बी ओमेगा और A minus B omega square. तो ये रहा आपका कि किस तरह से हम लोग रिजॉल्व करते हैं लीनियर फैक्टर्स में जो आपका ओमेगा जो क्यूब रूट्स है उसका यूज करके, ठीक है, क्लियर है, है ना। अच्छा क्वेश्चन है, प्रैक्टिस कीजिएगा ये सब। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हम्म, तो इस तरह से यह लेक्चर आपका यहीं पे कंप्लीट होता है, ठीक है ना। अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक था आपका ये CubeRootsOfUnity, ठीक है ना। अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, ये CubeRootsOfUnity होता क्या है, क्या क्या उसका प्रॉपर्टीज है और किस तरह से हम लोग इसको क्वेश्चन पे इम्प्लीमेंट करते हैं। इस चीज़ के लिए आपको जो आज का लेक्चर में जो भी क्वेश्चंस कराया गया है उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्या क्या प्रॉपर्टीज है अच्छे से माइंड में रखिए। बाकी इजी टॉपिक था ये। Thank you.